सभी साथियों को मेरा नमस्कार। हमने पूर्व के व्याख्यान में पुनर्जागरण काल में साहित्य, कला एवं विज्ञान के विकास के बारे में अध्ययन किया था, जिसमें हमने इतालवी साहित्य के बारे में दांते, पेट्रार्क के बारे में विस्तार से अध्ययन किया, इनकी रचनाओं के बारे में अध्ययन किया। आज हम इसी के क्रम में फ्रांसीसी साहित्य के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछले व्याख्यान में हमने पुनर्जागरण कालीन साहित्य की विशेषताओं के अंतर्गत देशी देशज भाषाओं के विकास, साहित्य में मानववादी तत्वों का प्रवेश तथा शैली में परिवर्तन एवं गद्य साहित्य के विकास के बारे में अध्ययन किया तथा मानववादी साहित्यकार दांते, जिनकी विख्यात कृति है डिवाइन कॉमेडी, जिसमें उन्होंने काल्पनिक जगत की स्वर्ग और नरक की यात्रा का वर्णन अपनी रचना में किया है और व्यंग्य के माध्यम से जो पुरानी परंपराएँ चली आ रही है उनका उन्होंने खंडन किया है। इसी तरह मानववाद के पितामह पेट्रार्क, जिन पेट्रार्क जिनकी रचना है डिवाइन कॉमेडी, मध्यकालीन रचना है, जिसमें उन्होंने कविताओं के माध्यम से लोगों को प्रेरणा दी है। आज हम फ्रांसीसी साहित्य की बात करते हैं, जिसमें सबसे मुख्य नाम आता है फ्रांस के रेबेलोस, जिनका समय अवधि है चौदह सौ पचानवे से पंद्रह सौ तिरपन ईस्वी, तथा मॉन्टेन पंद्रह सौ तिरपन से लेकर पंद्रह सौ बानवे ईस्वी के मध्य इनका समय रहा है। रेबेलोस ने धार्मिक कट्टरता एवं पुराण पंथीता के विरोध में आवाज उठाई। उसने अधिकार संपन्न लोगों, धार्मिक कट्टरता और अंधविश्वासों पर कटु व्यंग्य किए। अपनी गद्य एवं पद्य रचनाओं में उसने हास्य एवं व्यंग्य मिश्रित शैली का अनुसरण किया। फ्रेंच में लिखी उसकी पुस्तक वैचारिक एवं साहित्यिक धरातल पर एक ताजी हवा की तरह सिद्ध हुई, जिसमें सांस लेकर फ्रांस को एक नई ऊर्जा और स्फूर्ति मिली। इसीलिए रेबेलोस की पुस्तक का नाम दिया है नया संदेश। नया संदेश उसको कहा जाने लगा। रेबेलोस के साहित्य का मूल मंत्र है प्यास, बौद्धिक और नैतिक प्यास, अनुभव की प्यास और यथार्थ की प्यास। और यही प्यास पुनर्जागरण का आधार बन गई।
तो कहने का तात्पर्य यह है कि फ्रांस के साहित्यकार रेबेलोस ने नैतिकता का एक नया संदेश दिया, जिसमें उनका कहना था कि अभी तक जो वास्तविक सच्चाई है या जो सत्य है प्रकृति का, उसको नहीं जान पाए तो उन्होंने बौद्धिक और नैतिक प्यास के बारे में इसीलिए कहा है कि अभी तक हम उस मुकाम तक नहीं पहुँच पाए हैं अपनी बुद्धि के माध्यम से, अपने नैतिक विचारों के माध्यम से, क्योंकि उस समय तक व्यक्तियों को स्वतंत्र चिंतन का कोई अनुभव नहीं था। और जब स्वतंत्र चिंतन होने लगा लोगों में, अनुभव होने लगा नई नई जन जागृति या नई नई प्रेरणा उनको मिली इन साहित्यकारों के माध्यम से, इन रचनाकारों के माध्यम से, वैज्ञानिकों के माध्यम से, और इसी का सामूहिक नाम जो है वो पुनर्जागरण दिया गया है, जिसने मानव के समूचे नैतिक, बौद्धिक, सामाजिक, राजनीतिक जीवन को प्रभावित किया। तो रेबेलोस ने अपने साहित्य के माध्यम से इसी बात का वर्णन किया है कि बौद्धिक और नैतिक प्यास, अनुभव की प्यास और यथार्थ की प्यास की हकीकत क्या है, इसी बात को उन्होंने कहा यथार्थ की प्यास। फ्रांस के लेखकों में माउंटेन का नाम अग्रणी है। इनकी कृतियों से निबंध लेखन का आरंभ होता है। उसने अधिकांश निबंध सरल एवं सुबोध फ्रेंच भाषा में लिखे। इन निबंधों के विषय मैत्री, शासन तंत्र, शिक्षा और युद्ध से संबंधित हैं। उसके लेखन ने फ्रांसीसी भाषा और साहित्य को भावी उत्कर्ष के लिए तैयार किया। वह एक निबंधकार के साथ साथ मानववादी भी था। उनका कथन था कि संसार की महानतम बात यह है कि मनुष्य इस बात को जान ले कि वह अपनी वास्तविकता के अनुरूप कैसे बने। माउंटेन लेखन और चिंतन में वाल्तेर का भी अग्रगामी था। वह तत्कालीन सत्ता एवं मध्यकालीन आतंक के विरुद्ध खड़ा हुआ और इस प्रकार उसे प्रथम आधुनिक व्यक्ति की उपाधि अर्जित करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। किसको प्राप्त हुआ है? माउंटेन को। इसके बाद हम बात करते हैं अंग्रेजी साहित्य की, जिसमें पुनर्जागरण से इंग्लैंड का साहित्य भी प्रभावित एवं प्रेरित हुआ। कवि जाफरे चौसर को, जिनका कि समय है 1340 से 1400 ईस्वी, इनको अंग्रेजी काव्य का पिता कहा जाता है। अंग्रेजी साहित्य की अविरल धारा का प्रवाह महाकवि, राजनीतिज्ञ और विद्वान चौसर से ही प्रारंभ होता है। इस साधारण लेखक की विद्वता और उसका ज्ञान साधारण जनता और राज दरबार दोनों के संबंध में असाधारण था। उसकी सर्वश्रेष्ठ कृति कैंटरबरी टेल्स है।
इस रचना पर बुकासियो की डेकेमेरोन का प्रभाव दिखाई देता है। इस रचना में कैंटरबरी की यात्रा पर निकले लोगों के वास्तविक गुण दोषों का वर्णन किया है। उसने लंबी कविता के रूप में सोनेट का जन्म दिया। इसके बाद इंग्लैंड निवासी थॉमस मूर ने पुनर्जागरण के कार्य को आगे बढ़ाया। वह धर्म और विधि शास्त्र का पंडित था। उसकी महान किंतु विवादास्पद कृति यूटोपिया है, जिसके बारे में कई बार प्रश्न भी आता है कि यूटोपिया का लेखक कौन है, तो Thomas More, sir Thomas More के द्वारा यूटोपिया का जो है रचना की गई। इसमें उसने इंग्लैंड के जनजीवन में व्याप्त सामाजिक बुराइयों और आर्थिक दोषों का निरूपण किया है। इसके बाद हम बात करते हैं विलियम शेक्सपियर की। पुनर्जागरण को इंग्लैंड की सबसे बड़ी देन विलियम शेक्सपियर हैं। इनकी समयावधि है पंद्रह से लेकर 1616 ईस्वी। मानवीय कृति के, प्रकृति के अनुपम सृष्टा विलियम शेक्सपियर को अपने युग का महान कवि एवं नाटककार माना जाता है। उसका साहित्य, भाषा शैली एवं प्रस्तुति के लिए असाधारण रूप से विख्यात हैं। शेक्सपियर ने मनुष्य के व्यक्तित्व को उठाने के लिए वही कार्य किया जो इतालवी चित्रकार माइकल एंजेलो ने किया था। उसने अपनी रचनाओं में मानवीय स्वभाव के सभी पहलुओं का सशक्त एवं सजीव वर्णन किया है। शेक्सपियर की खूबी यह है कि उसके मानव में सभी गुण एवं दोष मौजूद हैं। मैकबेथ, जो कि उनकी रचना है, उसमें कहा है कि एक बुरे से बुरे व्यक्ति में भी कुछ न कुछ मानवीय करुणा का अंश विद्यमान रहता है। उसने दुखांत और सुखांत दोनों ही प्रकार के नाटक लिखे। उसके नाटकों में Merchant of Venice, Romeo Juliet, Hamlet और मैकबेथ आदि प्रमुख उनकी रचनाएँ हैं, उनके नाटक हैं। कई बार पूछा जाता है यह विलियम शेक्सपियर की रचनाओं में, तो Merchant of Venice, Romeo Juliet, Hamlet और मैकबेथ। और उनकी रचनाओं में मानवीय स्वभाव के पहलुओं का सशक्त सजीव वर्णन हमें मिलता है। और सबसे बड़ी खूबी यह है कि उनके मानव में गुण एवं दोष दोनों मौजूद हैं। और उनका जो कथन जिसके बारे में अभी हमने बात की कि एक बुरे से बुरे व्यक्ति में भी कुछ न कुछ मानवीय करुणा का अंश जरूर विद्यमान रहता है। तो उन्होंने दोनों पक्षों का बहुत ध्यान रखा है, गुण का भी तो दोष का भी। हर व्यक्ति में कुछ ना कुछ गुण और दोष जरूर होते हैं।
इसके बाद हम आगे बात करते हैं कला के क्षेत्र में पुनर्जागरण की विशेषताओं की। पुनर्जागरण काल में सबसे अधिक विकास चित्रकला के क्षेत्र में हुआ। पंद्रहवीं शताब्दी तक चित्रकला न केवल धार्मिक विषयों तक सीमित थी, वरन रंगों एवं विषयों का चयन भी सीमित था। उस काल के चित्रों में उदासी एवं एक रास्ता दृष्टिगोचर होती है। उनके विषय ईसा और मरियम के ही थे, किंतु वे अब आदमी को भी चित्रित करने लगे। अब चटक रंग वर्जित नहीं रहे। चित्रकला की शैली चित्ताकर्षक, हृदयग्राही, बुद्धिमानी और अत्यंत लावण्यमय बनकर चरमोत्कर्ष की तरफ बढ़ रही थी। नई शैली के प्रारंभिक चित्रकारों में इटली के फ्रांजेलिको चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के हैं और मैसेसियो का नाम गिना जाता है। फूलों के शहर फ्लोरेंस के प्रतिभा संपन्न चित्रकार फ्रांजेलिको एक संन्यासी था। फ्रांजेलिको का हाथ रंग रेखा के मामले में बहुत सदा हुआ था और इसी सदे हुए हाथ से वह सेंट मार्क्स मोनेस्ट्री के 40 कक्षों की दीवार पर बाइबिल के चित्र बनाता चला गया, जिससे रहने वाले पादरी बाइबिल के इन प्रसंगों को देख सकें और उन्हीं के ध्यान में अपना समय बिताएं। उसके चित्रों में प्रसिद्ध मैडोना का चित्र है, जिसमें मैरी शिशु यीशु को गोद में लिए हुए बैठी हैं। सुनहरे फ्रेम से युक्त मैडोना का यह चित्र एक अमर कृति है फ्रांजेलिको की। इसमें बारह स्वर्गदूत चारों तरफ अंकित किए हुए हैं। ये बारह स्वर्गदूत बारह प्रकार के वाद्य यंत्र बजा रहे हैं। इटली के तीन और कलाकारों में ने चित्रकला के क्षेत्र में अद्वितीय योगदान दिया तथा पुनर्जागरण की भावनाओं को पूर्ण अभिव्यक्त किया है। इन चित्रकारों में नाम आता है लियोनार्दो दा विंची का, चौदह सौ बावन से लेकर 1519 ईस्वी का इन्हें समय रहा है। माइकल एंजेलो 1475 से पंद्रह ईस्वी इनका जीवन काल रहा है तथा राफेल चौदह से 1520 ईस्वी इनका जीवन काल रहा है। इन तीनों चित्रकारों का पुनर्जागरण के क्षेत्र में, चित्रकला के क्षेत्र में इटली में अत्यधिक योगदान रहा है। फ्लोरेंस निवासी लियोनार्दो की प्रतिभा अद्वितीय एवं बहुमुखी थी। वह वैज्ञानिक, गणितज्ञ, इंजीनियर, संगीतकार, दार्शनिक और चित्रकार सब एक साथ था। सब तरह की प्रतिभाएँ उसमें विद्यमान थी। बहुमुखी प्रतिभा का धनी यह व्यक्ति था। लियोनार्दो का जन्म चौदह सौ बावन ईस्वी में फ्लोरेंस के निकट विंची शहर में हुआ था।
वह एक नाजिर और एक किसान कन्या की अवैध संतान था। बचपन में वह असाधारण रूप से जिज्ञासु था तथा उसे संगीत, रेखागणित और चित्रकारी में विशेष दक्षता प्राप्त थी। पंद्रह वर्ष की उम्र में वह प्रसिद्ध चित्रकार वेरेक्यो से प्रशिक्षण प्राप्त करने लगा तथा उसने अपने कला कौशल एवं चित्रों के अद्भुत सौंदर्य से अपने गुरु को चकित कर दिया। 28 वर्ष की उम्र तक वह अपने युग के सर्वश्रेष्ठ चित्रकार के रूप में स्थापित हो चुका था। एक ऐसे युग में जब कई महारथी चित्रकार विद्यमान थे, उसने अपने चित्रों को यथार्थ बनाने के लिए मानव शरीर विज्ञान का गहन अध्ययन किया। उसके रंगों एवं चित्रण की विधियों में समन्वय के प्रयोग किए। वस्तुतः वह एक महान कलाकार था। उसकी चित्रकला की विशेषताएँ सादगी तथा भावाभिव्यक्ति, प्रकाश और छाया रंगों का उपयुक्त चयन और शरीर के प्रत्येक अंगों का स्वाभाविक एवं सुंदर प्रदर्शन था। लियोनार्दो के चित्रों को देखने से ज़ाहिर होता है कि एक चित्रकार किसी व्यक्ति के बाह्य रूपाकार को उतने ही यथातथ्य ढंग से समेट सकता है, जैसे कि एक कैमरा उसका हूबहू चित्र खींच लेता है। लियोनार्दो के चित्रों में लास्ट सपर और मोनालिसा प्रमुख और अनुपम समझे जाते हैं। लास्ट सपर में ईसा को अपने अनुयायियों के साथ आखिरी भोजन के समय बैठा दिखाया गया है। ईसा के चेहरे पर शांति के भाव हैं, परंतु उसके शिष्य हतप्रभ दिखाई देते हैं और एक शिष्य के चेहरे पर अपराध की झलक दिखाई देती है। मोनालिसा किसी सुंदरी का चित्र नहीं है, लेकिन उस साधारण सी दिखाई पड़ने वाली महिला की रहस्यमय मुस्कान का अर्थ आज भी दर्शक के लिए रहस्य बना हुआ है। तो इस प्रकार से लियोनार्दो दा विंची की बहुत महत्व है पुनर्जागरण काल में, और मोनालिसा और लास्ट सपर उनकी अमर कृतियाँ मानी जाती हैं। माइकल एंजेलो की गिनती अद्वितीय चित्रकारों में की जाती हैं। वह कलाकार के साथ साथ मूर्तिकार, स्थापत्यकार, इंजीनियर और कवि भी था। वह मनुष्य को सृष्टि की सबसे सुंदर अभिव्यक्ति मानता था। उसके बनाए लगभग 145 चित्रों में सौंदर्य भावना, कौशल और प्रतिभा का स्पष्ट प्रमाण मिलता है। रोम के सिस्टाइन गिरजाघर की भीतरी छत पर बाइबिल के दृश्यों का उसने जो चित्रांकन किया, वह आज भी कला मर्मज्ञों के लिए विस्मय की वस्तु है। 1541 ईस्वी में इसी चर्च की दीवार पर बना उसका एक चित्र लास्ट जजमेंट, जिसे पूरा करने में उसे लगभग आठ वर्ष लगे थे, वह उनकी सर्वश्रेष्ठ रचना है। अनेक आकृतियों वाले इस विशाल चित्र में जीवन के अनेक रूप विद्यमान हैं।
क्योंकि वह एक मानववादी चित्रकार था, इसलिए उसने मानव के विभिन्न पहलुओं का अपने चित्रों के माध्यम से उसमें चित्रण किया है। मानव की भावनाओं का, मानव जीवन से जुड़े हुए हर पहलू का उसमें उन्होंने चित्रण किया है। कला के क्षेत्र में राफेल का नाम भी अत्यंत उल्लेखनीय है। उस पर एंजेलो और लियोनार्दो दा विंची का प्रभाव पड़ा, इसलिए उसके चित्रों में दोनों की चित्रशैलियों का समन्वय दिखाई देता है। राफेल के चित्र सजीवता एवं सुंदरता के कारण आज भी विश्व प्रसिद्ध हैं। उसने वात्सल्य और मातृत्व का मनोहर चित्रण किया है। उसकी सर्वश्रेष्ठ रचना जीसस क्राइस्ट की माँ मेडोना का चित्र है। मेडोना का दिव्य नारित्व आज भी दर्शकों का मन मोह लेता है। उसके द्वारा बनाए भित्ति चित्र और समकालीन लोगों के चित्र अथवा पोर्ट्रेट अद्वितीय हैं। बहुत से विद्वानों का मत है कि चित्रकला के क्षेत्र में समन्वयात्मक सौंदर्य के चित्रण में राफेल माइकल एंजेलो से भी श्रेष्ठ था। इटली की चित्रकला का प्रभाव अन्य यूरोपीय देशों पर भी पड़ा। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि कला के क्षेत्र में पुनर्जागरणकालीन चित्रकारों ने अपनी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की और अपने चित्रों के माध्यम से, अपने साहित्य के माध्यम से लोगों में एक नई जनजागृति उत्पन्न की। जीवन के हर पहलू को इन्होंने बहुत सजीव चित्रण करके मानववाद के बारे में लोगों को एक नया संदेश दिया और अपनी लेखनी के माध्यम से जीवन की उस सच्चाई को लोगों तक, जनमानस तक पहुंचाया, जिसके माध्यम से उनका जीवन आनंदमय बने और धर्म के नाम पर जो पुरानी कुरीतियाँ थी, रूढ़ियाँ थी या प्रथाएँ थी, जिनके माध्यम से उनको भयभीत किया जाता था, उन सब का उन्होंने अपनी इतिहास, अपने साहित्य के माध्यम से उसका खंडन किया। अपना व्यंग्यकार, व्यंग्यात्मक रचनाओं के माध्यम से उनको, उनकी खिल्ली उड़ाई। इन साहित्यकारों ने पुनर्जागरणकालीन इटली, फ्रांस और इंग्लैंड के साहित्यकारों ने। Thank you.